नमस्कार, ABNN news में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं Suresh Jha. Delhi state legal service authority किसी भी आज पहचान की मोहताज नहीं है। दिल्ली में अच्छा काम कर रही है और करे भी क्यों ना, क्योंकि दिल्ली देश की राजधानी है और यहाँ पर हर कोई चाहता है कि उनको न्याय मिले, चाहे कैसे भी लोग हों, चाहे गरीब लोग हों। और दिल्ली स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी उन गरीब लोगों के लिए ही बनी है जहाँ पे उनके लिए हर तरीके से हर सुविधाएं देती है। ऐसे ही यहाँ पर दिल्ली स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी ने इस सखी नाम से वन स्टॉप सेंटर चलाया है। ये कैसे काम करती है, क्या काम करती है, इसके क्या फ़ायदे होंगे, इन तमाम बातों की जानकारी आज हम आपको इस इंटरव्यू के जरिए देना चाहते हैं ताकि आपको पता चले कि सखी है क्या और ये वन स्टॉप सेंटर है क्या। इसी विषय पर हमारे साथ आज बातचीत करने के लिए मौजूद हैं दिल्ली स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी के मेंबर सेक्रेटरी हैं कमलजीत अरोड़ा साहब। आइए इनसे बातचीत करते हैं। सर, इस सखी जो आपने शुरुआत की है, इसका मकसद क्या है और सखी नाम की जो आपने रखी है वन स्टॉप सेंटर, क्या काम करता है सर ये?
सुरेश जी नमस्कार। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसा आपने कहा नाम सखी क्यों रखा, इसको रखने का हमारा मकसद यही है कि ये जो वन स्टॉप सेंटर हमने एस्टैब्लिश किया है ये महिलाओं के लिए है। उस एरिया में हमारा ये मकसद है कि न्याय जो है वो लोगों को कोर्ट तक आने की ज़रूरत ना पड़े या हमारे ऑफिस तक आने की ज़रूरत ना पड़े, वो उनको हम उनके डोर स्टेप पे उनके मुहैया कराएं। तो ये सखी जो वन स्टॉप सेंटर है ये एस्टैब्लिश करने का मकसद यही था। नाम सखी इसलिए रखा गया क्योंकि ये वहाँ औरतों के लिए है, उनकी मदद के लिए है, महिलाओं के लिए है, उस एरिया की महिलाओं के लिए है जिनके लिए कोर्ट कॉम्प्लेक्स तक आना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो उनके डोर स्टेप पे हमारे जो पैनल लॉयर्स हैं वो वहाँ पे जाते हैं और उनकी कोई भी समस्या है, अगर उनके खिलाफ कोई भी अगर उनके साथ कुछ गलत हुआ है, रेप हो गया है या पॉक्सो रिलेटेड केस है या उनको कोई कंपेंसेशन की ज़रूरत है। इसके अलावा गवर्नमेंट की काफ़ी सारी स्कीम्स हैं जो समय समय पर निकलती जाती हैं, जैसे लाडली योजना है या विधवा पेंशन योजना है। तो इन सारी स्कीम्स का लाभ उन तक पहुंचे उसके लिए ज़रूरी ये है कि उन लोगों को उसके बारे में जागरूक किया जाए, अवेयर किया जाए। तो एक हमारा काम यह है कि उस पर्टिकुलर एरिया की महिलाओं को अवेयर कराना, जागरूक कराना उनके राइट्स के बारे में, और इस सखी सेंटर के द्वारा हम उनको जागरूक कराते हैं, अवेयर कराते हैं, उस एरिया में पैम्फलेट्स वगैरह डिस्ट्रीब्यूट करवा के, ताकि वो लोग वहाँ पे आएँ और जानें कि उनके क्या-क्या अधिकार हैं और उनके अधिकारों का जो भी हनन हो रहा है वो हमारे लॉयर्स वहाँ बैठ के उनकी जो भी कानूनी रिलेटेड समस्याएं हैं उनका निवारण करते हैं।
जैसे कि सर दिल्ली बहुत बड़ा राज्य है, अपने आप में देश की राजधानी भी है। अभी आपने शुरुआत की समालखा से, जहां पर आपने एक सेंटर खोला है, तो आने वाले दिनों में इसको और भी और जगह खोलेंगे ताकि लोगों को यहाँ पर ना आना पड़े, लोगों को वहीं अपने घर के नज़दीक मिल जाए ताकि वो आसानी से वहाँ जा सके, अपनी बात बता सके। तो समालखा के अलावा आप और कहाँ सेंटर खोलेंगे?
डेफिनेटली सुरेश जी, मेरा ऐसा मानना है कि अगर अन्याय किसी एक जगह पे भी है दिल्ली के और बाकी सब जगह अगर व्यवस्थित है, बाकी सब जगह अगर न्याय मिल रहा है, तो वो बाकी सब जगह भी न्याय का that is not परिपूर्ण, वो कंप्लीट नहीं है, जिसको कहते हैं कि injustice anywhere is threat to justice everywhere. तो उसी कंसेप्ट के ऊपर हम ये कह रहे हैं, ये आज हमने यहाँ पे समालका एरिया में स्टार्ट किया, जो कि नई दिल्ली के रंगपुरी, वसंत कुंज इलाके की जितनी भी महिलाएं हैं उसके एडजेसेंट जो भी एरियाज़ हैं वहाँ पे उनको न्याय मिल सके और जो भी उनकी कानून से रिलेटेड समस्याएं हैं उनका निवारण हो सके। इसी सखी सेंटर को हम रेप्लिकेट करना चाहेंगे दूसरी जगह पे भी। और ये वाली सखी सेंटर जो हमने वहाँ पे शुरुआत किया है, ये हमने उस एरिया के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट उनके साथ मिल के, उनके साथ टाई अप करके, और जितने भी SDMs लगते हैं उनको भी उस दिन वहाँ पे बुलाया गया, उनको इस बारे में अवगत कराया गया कि हम ये वाली सर्विसेज यहाँ पे मुहैया कराएंगे। तो काफ़ी सर्विसेज ऐसी हैं, सरकार की काफ़ी स्कीम्स ऐसी हैं जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के ऑफिस से ही ऑपरेट करती हैं, जैसे आधार कार्ड ही हो गया। तो उनको इसके बारे में भी अवगत कराना काफ़ी ज़रूरी है, उनके साथ टाई अप करना ज़रूरी है, क्योंकि वो समस्याएं जो लोगों की हैं, महिलाओं की हैं, कि अगर उनके पास आधार कार्ड नहीं है या है तो गलत है, उसमें कुछ करेक्शन करनी है या एड्रेस उनको चेंज कराना है, तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के ऑफिस के साथ मिलके हम वहाँ पे कैंप्स भी ऑर्गेनाइज करेंगे ताकि वो उनको उनके डोर स्टेप पे वो सारी सर्विसेज मिल सके।
ये सर मैंने कहा कि जैसे कि समालखा में खोला है तो जैसे दिल्ली बहुत बड़ी है तो और भी जगह इस तरह का सेंटर खोला जाएगा ताकि लोगों को जो है उनके सुविधा मिले, वहाँ जाएं। जैसे भी आपने कहा तमाम सुविधाएं जो लोगों को नहीं पता चल पाती है, लाडली योजना है, आधार योजना, तमाम तरह की योजना है जिसके बारे में लोगों को अवेयर नहीं है, लेकिन और भी जगह सेंटर इस तरह के खोले जाएंगे लोगों की सुविधा के अनुसार।
डेफिनेटली सुरेश जी, हम बिल्कुल कोशिश कर रहे हैं कि अलग अलग जगह पे आइडेंटिफाई करें और जहाँ भी कम्युनिटी सेंटर्स में हमें जगह मिल रही है वहाँ पे हम ये सखी सेंटर खोलें, लीगल सर्विसेज क्लिनिक खोलें और अपने लॉयर्स को वहाँ पे भेजें ताकि वो लोगों को उनके डोर स्टेप पे, उनके घर के पास ये सारी सुविधाएं हम उपलब्ध करा सकें।
ये सब जो आपने सुविधाएं जो शुरुआत की है सखी के नाम से, कितना बेनिफिट लोगों को पहुंच रहा है, खासकर महिलाओं को जिनके साथ कोई ऐसा क्राइम होता है जो बता नहीं पाती, जो आ नहीं पाती हैं, लेकिन उनके घर के नज़दीक रहेगा तो लोग उनको समझाएंगे, बताएंगे भी, तो वहाँ जाके वो अपनी बातें रख सकती हैं, तो कितना बेनिफिट इससे होता है?
इससे जो मैंने ये देखा, पहले दिन जिस दिन हमने इसको ऑपरेट किया उस दिन ही उस इलाके की इतनी महिलाएं वहाँ पे थीं और वो काफ़ी खुश थीं इस सखी सेंटर के खुलने से कि उनको काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जिनके निवारण के लिए वो सिर्फ इसलिए घर में रह जाती हैं या नहीं जाती हैं क्योंकि उनको एक डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ता है या घर में काम की वजह से वो ज़्यादा दूर नहीं जा पाती, तो उसी समस्याओं में वो जूझती रहती हैं, उनका निवारण नहीं कर पाती। तो they were very happy, area की जितनी भी महिलाएं थीं वो काफ़ी खुश थी। और इसमें मैं एक बात और आपको बताना चाहूँगा कि अभी रिसेंटली हमने कुछ काउंसलर्स को भी अपॉइंट किया है और वो काउंसलर्स अगर किसी की ऐसी कोई समस्या है, जैसा आपने ये बताया कि महिलाएं कई बार उनके साथ कुछ गलत हो रहा है वो नहीं बता पाती, तो वो जो काउंसलर्स हैं उनकी काउंसलिंग करेंगे, उनको समझाएंगे कि अगर आपके साथ कुछ गलत हुआ है, इसको बताना बहुत ज़रूरी है, इसको कानून तक लाना बहुत ज़रूरी है। जिसने आपके साथ गलत किया उसके साथ प्रॉपर जस्टिस हो सके, उसके साथ उसको जो भी प्रॉपर उसकी सज़ा है वो उसको मिल सके। ऐसा ज़रूरी है एक सिविलाइज सोसाइटी के निर्माण के लिए, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति किसी के साथ गलत करता है और उसको प्रॉपर उसकी सज़ा नहीं मिलती है तो वो आदमी डेफिनेटली उसको एनकरेजमेंट मिलती है औरों के साथ गलत करने के लिए, तो वो फिर सिविलाइज सोसाइटी नहीं डेवलप हो पाती।
तो हम सब कह सकते हैं कि बदलाव हमें देखने को मिल रहा है, क्योंकि जिस समय में महिलाओं के साथ खासकर जो क्राइम होता है, कई ऐसे जघन्य अपराध होते हैं कि महिलाएं जो नहीं बता पाती हैं शर्म के लिहाज से या समाज के लिहाज से, लेकिन जिस तरह से शुरुआत दिल्ली स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी कर रहा है, लोगों को जागरूक कर रहा है, तो कहीं ना कहीं हमें कह सकते हैं कि बदलाव हमें देखने को समाज में मिल रहा है और मिलेगा भी आगे जाके।
डेफिनेटली बिल्कुल मिलेगा। और हमारा ध्येय, हमारा मोटिव, हमारा मोटो ही यही है कि हम जो बदलाव की ओर चलें, जो लोग अपने साथ हो रहे अन्याय को चुपचाप सहते रहते हैं उनको हम काउंसिल करें कि आपको ऐसे सहना नहीं है, आपको सामने आना है, क्योंकि ये अन्याय सिर्फ आपके अगेंस्ट नहीं है, ये पूरी सोसाइटी के अगेंस्ट है और हमें एक अच्छे समाज का निर्माण करना है। वो और अच्छे समाज का निर्माण हम तभी कर पाएंगे जब हम बदलाव लाएंगे।
सर, मेरा अंतिम सवाल कि नया साल है, देखा 2020 में कोरोना ने किस तरह से जो जिस हिसाब से पूरे देश को अपने आगोश में लिया, अभी भी कोरोना का कहर थमा नहीं है। 2021 की बात करें तो 2021 में आपकी क्या खास कोई योजना है खासकर महिलाओं को लेकर?
सुरेश जी देखिए, आपने बिल्कुल ठीक कहा, पिछला जो पूरा साल रहा वो कोविड से इस पैंडमिक में हमने गुजार दिया और इस पैंडमिक के चलते भी हमने जो हमारे काम करने के तरीके थे उनमें काफ़ी बदलाव लाए, उनको हमने चेंज किया। जो हमारे फिजिकल सेशंस होते थे, अवेयरनेस कैंप्स होते थे, उनको हमने वर्चुअल मोड में किया। और इसमें जितने भी लोग थे जो सबसे ज़्यादा अफेक्टेड थे, जैसा कहते हैं ना कि एडवर्सिटी जो है वो समाज के सबसे जो गरीब तबके के लोग होते हैं उनको ज़्यादा अफेक्ट करती है। अफेक्ट तो वो सभी को करती है लेकिन उनको ज़्यादा अफेक्ट करती है। तो उनके लिए चाहे वो माइग्रेंट लेबरर्स थे, चाहे ऐसे लोग थे जिनको खाना नहीं मिल रहा था या जिनको काम नहीं मिल रहा था या जो अपने नेटिव प्लेस पे वापस नहीं जा पा रहे थे, तो उनके लिए हमने पिछले साल टेम्परेरी शेल्टर्स डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलके टेम्परेरी शेल्टर्स की व्यवस्था की, उनको खाने का मुहैया कराया, चाहे वो कुक्ड फूड था या ड्राई राशन था। उसके बाद जब लॉकडाउन ख़त्म हुआ, अनलॉकडाउन में आए, तो हमने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स के साथ मिल के उनको रेलवे स्टेशन पे पहुंचाया ताकि वो लोग अपने घर पे वापस जा सकें। तो इस तरीके से हमने पिछले साल मदद की और इस साल जैसा आपने कहा कि डेफिनेटली एक नया साल है, एक नई उम्मीद लेके आया है और इस हाँ बिल्कुल, तो इसमें हम वापस अपनी नॉर्मलसी की तरफ रिटर्न कर रहे हैं। और काफ़ी जो हमारे कॉलेज के साथ प्रोग्राम्स रहते थे, एड ऑन कोर्सेज रहते थे, वो हम वापस फिजिकल मोड में स्टार्ट करेंगे और लोगों को अवेयर कराएंगे उनके राइट्स के बारे में।
चलिए सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ये थे दिल्ली स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी के मेंबर सेक्रेटरी कवलजीत अरोड़ा साहब, जो हमारे साथ बातचीत करते हैं। हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिन्होंने कहा था कि न्याय अगर समय पर सबको मिले तभी उसको न्याय कहा जा सकता है, और उसी को आगे बढ़ाते हुए न्याय सबके द्वार का सखी जो शुरुआत की गई है, बहुत अच्छी शुरुआत है कि अब महिलाओं को अपने घर के नज़दीक ही अब वहाँ पे उनको जाना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर कोई घटना या कोई ऐसी बात होती है जो नहीं बता पाती है या डिस्टेंस की वजह से वो चुप बैठ जाती है। तो अब ऐसा नहीं, हमारे समाज में बदलाव आ रहा है और बदलाव की बयार अब बह चुकी है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ सुरेश झा, ABNN news, Delhi.